नमस्कार दोस्तों मुख्यमंद्री समझकर संबोधन देने लगे सिवरा सिंग चोहान हस्ता हुए सिवराज ने कहा कि 20 साल तक जो है सीएम रहा हूं तो चलिए जान लेते हैं इस वीडियो के मादब से कभी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जो है सब्स साल तक वह मत्ड़ प्रतिश के मुख्यमंद्री रहे हैं लेकिन अभी वह अपने पुड़ाने पत को शायद नहीं भूले हैं नहीं दिल्ली में आई जो आई सी एम आर के करेकरम में सिवराज सम्मधित कर रहे थे इस दोरान उन्होंने खुद को मुख्यमंद्र केगा सम्म हसने लगे संबोधन के अंदर में सिवराज खुद हस पड़े और कहा कि मैं खुद को बार बार मुख्यमंत्री बोल रहा हूं आता दीरे दीरे जाएगी कारिकरम के दोरान सिवराज सिंग जोहान ने कहा मैं सूची जोहें बनवा रहा था कि और किस किस से मिलूं आप सबसे बात करना चाहता हूं क्यों कि मुख्यमंत्री को हर बिसे की जानकारी नहीं होती है इतना बोलते ही सिवराज को समझ आया कि वो अब करशी मंत्री हैं फिर मुख्यमंत्री नहीं किर्शी मंत्री चार बार का जो है सियम रहा हूं तो 21 साल रहा हूं तो कुछ दिन तो लगेंगे भूलने में वहां भी मुझे गुमान नहीं था कि हम भी जो है हमी सब कुछ जानते हैं कारिकरम में सिवराज सिंग चोहान ने का हमें किर्शी को आगे ले जाना है और किसानों का कल्याण सुनेश्चित करना है। प्रतान मंतरी का विजन ही हमारा मिशन है। जिस दिन से मैं किर्शी मंदरी बना हूं, दिन रात यही सोचते रहते हैं कि इसे बहतर के से किया जाए। सिबराज ने कहा कि हम मिलकर कोई ऐसा रोड मैप बना लें जिससे जिस पर चलकर ना केवल भारती किरसी की और किसान का ल्यान जो हो सके बलकि हम भारत को दुनिया का फुट फास्केट जो है बना दें दुनिया को अन्य खिलाएं और एक्सपर्ट करें किरसी के बदलना मेरी जिद सिवराज सिंग चोहान किसानों के हित की बात करते हुए सिवराज ने कहा हमारे यहाँ 86% किसान इस स्मॉल जो है मार्जिनल किसान है हमको खेटी का मोडल ऐसा बनाना पड़ेगा कि किसान एक हेक्टियर तक की खेती में अपनी आजी भी का ठीक से चला सके किरसी के प्रेद्रश्य को पूरी तरह से बदलना मेरी जिद है मैं किसान और विग्यान को जुड़ना चाहता हूं तो यह जो इस्टेट्मेंट क Universe करते हैं तो कि आपका कमैंड राय में जो है आपका कमेंड दीजिए कि कर पाएंगे क्या किल दोस्तो कुम बदे लेक्स नुम्हें जान्य बाराट